नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं धर्म सन्मार्ग। तुलसी हम सभी के आंगन में होती है, हम सभी के घर में होता है। जी हाँ, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो और भी बहुत सारे पेड़ पौधे लगाते हैं ताकि उनके बागवानी की, बालकोनी की, छत की सुंदरता बढ़ जाए, और कुछ लोग सब्जियां भी उगाते हैं। सब कुछ बहुत अच्छा है, लेकिन क्या आपको पता है कौन-कौन से पेड़ हैं जो हमारे परिवार के लिए लाभकारी हैं? इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हम ब-, कई बार वास्तु का ध्यान रखना ही भूल जाते हैं और इसी कारण से हमें कभी-कभी परेशानियां भी भुगतनी पड़ती है। दोस्तों, आपको हम बतला दें, कुछ बार कुछ ऐसी चीज़ें हम लगा देते हैं कि वास्तु दोष हो जाती है और हम घर के सदस्य लंबे समय तक इसका परिणाम भुगतते रहते हैं। तो चलिए, सबसे पहले तो हम बतलाएं कि आपको अगर आपके घर में केले का पौधा है, वैसे तो केले का पौधा सबको नहीं धारता है, आपने सुना होगा धारसाज, ये एक तरह का, अ, सबको सूट नहीं करता है। हम सामान्य भाषा में आपको समझा रहे हैं, केले का पौधा सबको सूट नहीं करता है, लेकिन आपके घर में अगर पहले से है तो इस बात का ध्यान रखिए कि केले का पौधा हर हाल में ईशान कोण यानी पूर्व और उत्तर का कोना जो होता है एरिया, उसी एरिया में हो, या फिर आपका घर जिस भी मुंह से है उसके ठीक पीछे हो। इस बात का खास ख्याल रखिएगा, ये बहुत शुभ होता है। अगर आपको सूट नहीं करता है केले का पौधा तो प्लीज़ मत लगाइएगा। अब सूट क्यों नहीं करता है? कंद वाले पौधे, केले का पौधा का क्या है, आप कितना भी काटिए वो नीचे से नया नया निकलता रहेगा, इसे कहते हैं कंद वाले पौधे। इस तरह के पौधे सबको सूट नहीं करती है, इस बात का खास ध्यान रखिएगा। वास्तुशास्त्र की अगर हम बात करें, घर में तुलसी, चंपा, हरसिंगार, ये सभी पेड़ बहुत शुभ होते हैं, घर में जरूर लगानी चाहिए। लेकिन आप किस दिशा में लगाते हैं ताकि धन की वृद्धि हो, बरकत हो, अनाज के भंडारा भी आपके घर में लगे। चलिए हम आपको दिशा के बारे में बात करते हैं। हम बिना सोचे समझे ही मिट्टी के गमले में तुलसी के पौधे लगा देते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, आप प्लास्टिक के गमले में तुलसी के पौधे लगाइए, पर मिट्टी के गमले में मत लगाइए। अगर आपके घर में तुलसी लगाने का, जिसे हम पिंडा कहते हैं, वो है तब तो बहुत अच्छा है, नहीं तो प्लास्टिक के गमले में लगाइएगा, मिट्टी में मत लगाइएगा। दूसरी बात, तुलसी के पौधे के पास आप सिर्फ केले का ही पेड़ लगाइए ताकि माता लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु का निवास हो, ये बहुत शुभ रहता है। और अगर आपके घर में ऐसे फूलों के पौधे हैं जिनकी पत्तियां या फिर डालियां तोड़ने से उसमें से दूध निकलती है, तो ऐसे पौधों को बाहर का रास्ता दिखा दें। आप निकाल कर कहीं बाहर लगा दें, मंदिर में लगा दें, कहीं आसपास लगा दें, लेकिन घर में ना लगाएं। कहते हैं धन की हानि होती है।
घर में धन नहीं टिकता है अगर दूध वाले पौधे आप घर में लगाते हैं तो। इस बात का आप ध्यान रखिएगा, कहीं ये चीज़ें हमारे जीवन में नकारात्मक तो प्रभाव नहीं डाल रहा। कांटे वाले पौधे भी घर में मत लगाइए। अगर आपकी तुलसी के पास खुद ब खुद दूर्वा घास जो गणेश जी को अर्पित किया जाता है अगर हो जाता है तो आप बहुत भाग्यशाली हैं, फिर तो आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। अगर नहीं है तो आप तुलसी के जो आपके गमले हैं जहाँ पे तुलसी का गाछ है वहाँ पे लगा दें, शुभ रहेगा, घर में शुभता बढ़ती रहेगी। दोस्तों चलिए हम लगे हाथों आपको एक टोटका बतला देते हैं। अगर आप व्यापारी हैं, आपका व्यापार नहीं चलता है तो क्या करेंगे, एक कटोरी या ग्लास में पानी लें, उसमें तुलसी के कुछ पत्ते रख दें और इस पत्ते को पानी में तीन दिनों तक यूं ही पड़ा रहने दें और फिर इस पानी को आप अपने व्यापार स्थल के जो दरवाजे हैं वहाँ पे आसपास छिड़क दें। आप देखिएगा ग्राहक आने लगेंगे और आपके दुकान की चलती अच्छी खासी हो जाएगी। अगर आप जैसे आपके घर में चावल तो बनता ही होगा, भात जिसे कहते हैं, तो जब चावल बन रहा हो तब एक पत्ते तुलसी के चावल में, पकने वाले चावल में डाल दें। आप देखिएगा आप लोग जो भी खाना खाते हैं, चावल का यूज करते हैं, सबका स्वास्थ्य दिन ब दिन उत्तम होता चला जाएगा, आप स्वस्थ हो जाएंगे। अगर कोई परेशानी है, शारीरिक परेशानी है तो वो भी दूर हो जाएगी।
हम आपसे विदा लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। हर हर महादेव।